आज हम बनाएंगे कटहल की सब्जी। इसके लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम कटा हुआ कटहल लिया है। इसको अच्छे से पहले पानी से धो लिया है हमने और इसके पीस इस तरीके से लंबे और छोटे किए हैं हमने। सब्जी बनाने के लिए पहले हम कटहल को फ्राई करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रखा था। तेल गर्म हो गया है, अब हम इसमें कटहल डालेंगे। कटहल को फ्राई करते टाइम हमें ध्यान रखना चाहिए कि तेल तेज़ गर्म हो और हाई फ्लेम पर ही इसको फ्राई करना है। बीच बीच में इसको हम पलटेंगे। बहुत ज़्यादा गोल्डन कलर नहीं करना है, बस ये अच्छे से फ्राई हो जाए और इसको निकाल लेना है। ये अच्छे से फ्राई हो गया है, अब हम इसको निकाल लेंगे। अगर कटहल को फ्राई करते टाइम तेज़ गर्म नहीं होगा ऑयल तो फिर ये तेल को ऑब्ज़र्व कर लेगा और अगर गैस का फ्लेम कम रहेगा तब भी ये तेल को ऑब्ज़र्व कर लेगा। इसलिए हमको हमेशा तेज़ फ्लेम पर ही इसको फ्राई करना है। हमने यहाँ पर कटहल को फ्राई कर लिया है। अब हम इसकी सब्जी बनाएंगे। सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कुकर लिया है। इसमें हम लेंगे दो चम्मच तेल। तेल गर्म हो गया है, इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा। अब इसमें डालेंगे हम दो तेज पत्ता और आधा कप पिसी हुई प्याज। आप इसकी जगह चॉप की हुई प्याज भी ले सकते हैं। हमने यहाँ पर ग्राइंड की हुई प्याज ली है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा भून लेंगे। एक मिनट भुनने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको भी अच्छे से मिक्स करते हुए इसको भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच Kala masala. ये महाराष्ट्रन मसाला है। अगर आपके पास यह नहीं उपलब्ध है तो आप इसकी जगह साबुत Garam masala तेल में डाल सकते हैं। इसको भी डालने के बाद हम अच्छे से भून लेंगे। हमको प्याज को लाल होने तक भूनना है, जब तक कि वो पैन छोड़ने ना लगे। देखिए अच्छे से लाल हो गई है और पैन छोड़ने लगी है। अब हम इसमें डालेंगे 1 कप टमाटर प्यूरी। इसको डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले। एक छोटा चम्मच नमक, आपके स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा ले सकते हैं। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि ये टमाटर और प्याज के साथ अच्छे से मसाले भी पक जाए। ग्रेवी अच्छे से पक गई है, तेल सेपरेट होने लगा है। अब हम इसमें डालेंगे फ्राई किया हुआ कटहल। इसमें हमने कटहल डाल दिया है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ग्रेवी के साथ और लगातार चलाते हुए एक मिनट तक भुनेंगे। देखिए इसको इस तरीके से मिक्स करते हुए भुनना है।
ये अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें डालेंगे 1 कप पानी। पानी हमको थोड़ा-थोड़ा करते हुए डालना है। हमने यहाँ पर आधा कप पानी डाला है। अब हम इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हम इसमें आधा कप पानी और डालेंगे। आपको जैसी ग्रेवी रखनी है उसके हिसाब से पानी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। पानी डालने के बाद हमने इसको अच्छे से चला लिया है। अब हम इसमें ढक्कन लगाएंगे कुकर का और 3 व्हीसल आने देंगे। 3 व्हीसल आ चुकी है। अब हम ढक्कन खोल के चेक करेंगे। कटहल पक चुका है। अब हम लास्ट में इसमें डालेंगे Garam masala. मैंने यहाँ पर आधा छोटा चम्मच Garam masala लिया है। Garam masala डालने के बाद हम इसको 1 मिनट तक कम फ्लेम पर पकने देंगे। 1 मिनट हो चुका है। आप ग्रेवी देख सकते हैं, तेल सेपरेट हो गया है। हमारी सब्जी बनकर तैयार है। ऊपर से डालेंगे हरा धनिया और इसको मिक्स कर लेंगे। हमारी सब्जी बनकर तैयार है। इसको गर्मा-गर्म सर्व करते हैं। आपको हमारी kathal ki sabji की रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट में बताएं। अगर अच्छी लगी तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें।